नमस्कार दोस्तों, SELF HELP चैनल में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे प्रतिच्छेदन विधि के द्वारा आपका समपटल सर्वेक्षण। देखिए, त्रिपाद स्टैंड हमने लगा दिया है और इसके ऊपर टेबल हमने रख दी है और इस टेबल को हम संतुलित करते हैं। देखिए, ये टेबल रखी हुई है, इसके नीचे ये आपको त्रिपाद स्टैंड है, इसके नीचे आपका बंधन पेच लगा हुआ है और ये आपका बंधन पेच है। इसको हम लूज करके टाइट करके टेबल को स्थिर करते हैं। और ये इसके ऊपर ये धुरागर प्लेट है जो टेबल के साथ अटैच होती है। ऐसा रखने के बाद आप इस स्प्लिट लेवल से आप बीच में, आप देखिए यहाँ पे कोने पे देखेंगे ये बुलबुला आपका बीचों बीच आ जाता है। इसका मतलब ये टेबल आपकी संतुलित है। और संतुलित करने के बाद आप इसके चारों कोणों पर एक ये दूसरा कोना, ये कोना और इसके बीच में रखकर, अगर बुलबुला बीच में है तो ये आपकी संतुलित हो जाती है। इसके बाद स्प्लिट लेवल का काम खत्म हो जाता है। उसके बाद आपको ट्रम्प कंपास के द्वारा उत्तर दिशा हमें ज्ञात करनी होती है। मुख्य काम इसकी उत्तर दिशा। उसके लिए हम यहाँ पे बंधन पेच है उसको थोड़ा लूज कर देते हैं और फिर इस टेबल को घुमाकर आप घुमाएंगे और या फिर इसको ट्रम्प कंपास को घुमाकर आप देखिए यहाँ पर उत्तर दिशा अपन अंकित करते हैं। ये देखिए कंपास में आपके नीडल है बिल्कुल नॉर्थ की तरफ दिशा सूचित कर रही है। और यहाँ पर हम क्या करते हैं, पेंसिल लेकर एक लाइन खींच देते हैं, किरण खींचते हैं और ऊपर तीर का निशान लगा के किरण बना देंगे और यहाँ पर एन लिख देंगे। उसके बाद आपका ये दिशा का ज्ञान भी कंप्लीट हो गया। अब उसके बाद अपन क्या करते हैं, केंद्रण करते हैं। साउल, चिमटा और बॉब जो आपके पास है उससे हम केंद्रण करते हैं। देखिए नीचे बॉब जो है लटक रहा है। यहाँ पर धरती के ए स्टेशन को यहाँ ऊपर चिमटे के नौ के पास आल्पिन गाड़ देते हैं, जो धरती का कैपिटल ए स्टेशन है जो यहाँ पे आके आपका स्मॉल ए के रूप में प्रदर्शित हो जाएगा और यहाँ पर हम स्मॉल ए लिख देते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आपको क्या करना है, स्टेशन बी को एलिडेड में देखना है। जिस प्रकार से ये देखिए स्टेशन बी पर आपका सर्वेक्षण दंड खड़ा है और यहाँ से बालिका आपकी सर्वेक्षण दंड को आई वेन से ऑब्जेक्ट वेन में होते हुए देख रही है, बालिका खड़ी है और वहाँ पर बी स्टेशन का निशान लगा देंगे और यहाँ से उस दूरी को हम नाप लेते हैं। जो भी दूरी आएगी वो अपन कागज़ में लिख कर उसकी गणना करते हैं और इस दूरी को हम कैलकुलेशन के द्वारा ज्ञात करते हैं। और जहाँ पर सर्वेक्षण दंड खड़ा है वहाँ पर आप दंड या निशान लगा देंगे, किला काट देंगे और यहाँ पर एक एक किरण खींच लेते हैं। इस किरण को खींचने के बाद एक कैलकुलेशन जो हमें करनी है वो इस प्रकार से देखो। इसमें आपका सूत्र है धरातल पर दूरी बटा आर एफ का हर इंटू सौ, ठीक है ना। धरातल पर आर एफ अपने को एक अनुपात सौ दे रखा है और धरातल पर दूरी जो आई अपनी नापने पर दस मीटर आई है, तो दस बटा सौ इंटू सौ आपका दस, सौ से सौ कट गया, दस सेमी अपना आ गया। यानी कि आपको ए स्टेशन से लेके बी स्टेशन पर आपको स्केल की सहायता से केवल दस सेंटीमीटर की रेखा ही खींचनी है, ठीक है दोस्तों। और बाकी रेखा है उसको हम मिटा देते हैं। मिटाने के बाद आप यहाँ पर बी लिख देंगे। ये आपका धरती का कैपिटल बी है, कागज़ पे स्मॉल बी के रूप में अंकित हो जाएगा। इसके बाद आपको ऑब्जेक्ट देखने हैं। ये जैसे पहला ऑब्जेक्ट देख रहे हैं, सर्वेक्षण दंड वहाँ खड़ा है और ये लाइन खींच दिए देखकर। और इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर नंबर एक लिख देते हैं कि अपने को ध्यान रहे कि आपका ये जो ऑब्जेक्ट है कौन से नंबर का है। ये दूसरे नंबर का ऑब्जेक्ट है और यहाँ से देखिए ये बालक देख रहा है आपका आई वेन से ऑब्जेक्टिव when में और ये किरण खींच रहा है। ये दूसरा ऑब्जेक्ट हो गया। इसके बाद आपका तीसरा ऑब्जेक्ट हमें देखना है, ठीक है ना। ये एक बगीचे में है हम और बगीचे में से इस प्रकार से हमें बारी बारी से बालिकाएँ और बालक ऑब्जेक्ट देख रहे हैं। ये आई वेन से देखते हैं और ऑब्जेक्ट when में जो वायर होता है उसकी शीट पे आपका सर्वेक्षण दंड आना चाहिए। और फिर अगर शीट में नहीं है तो आप एलिडेड को थोड़ा बहुत हिला कर आगे पीछे कर सकते हैं। और इस प्रकार से आपको कुल मिला के आठ से दस बिंदु लेने हैं, क्योंकि अगर ये प्रतिच्छेदन विधि है, हो सकता है एक दो बिंदु आपके बी स्टेशन से नहीं दिखे, जो ए से दिख रहे हैं और ए स्टेशन दिख रहे हैं वो बी से नहीं दिख सकते हैं। तो इसलिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आठ से दस बिंदु ले लेने हैं। इसके प्रकार देखिए आप सारे के सारे बिंदु लिए जा रहे हैं और इसमें बालक और बालिकाएं पूरा सहयोग कर रहे हैं। और ये इसमें बालिकाएं और बालक पूर्ण निश्चय जिज्ञासा के साथ प्रैक्टिकल कर रहे हैं और ये सारे के सारे बिंदु देखकर किरण खींचते जा रहे हैं। इनमें किरण ही खींचनी होती है, कोई रेखा की लंबाई मापनी नहीं होती है, इसलिए ये विधि बड़ी जल्दी संपन्न हो जाती है। लेकिन इसका उसके बाद इसको ना आठ दस बिंदु लेने के बाद बी स्टेशन के ऊपर इसको ले जाया जाता है। बी स्टेशन के ऊपर इसको स्थापित किया जाएगा। यहाँ पर स्थापित करने के बाद देखिए आपका केंद्रीकरण जहाँ बी स्टेशन है वहाँ पर आपका केंद्रीकरण करना है साउल चिमटा रखने के बाद। और जो आलपीन है आपकी, वो आलपीन आपको हटाकर बी स्टेशन है जहाँ बी आपका चिमटे की नोक बी स्टेशन पे रखने हैं वहाँ पर, और यहाँ पर वापस को आपका संतुलित करना है टेबल को, आपका बुलबुला है जो स्पीड लेवल में वापस बीच में आना चाहिए। ये आप चार कोणों पे और बीच में करने के बाद आप यहाँ से बीच में भी करेंगे, इसके बाद आपका वापस इसके पश्चात एक काम और मुख्य रह जाता है, वो है आपका पूर्वाभिमुखीकरण। इसमें आपको करना क्या है, आपने जहाँ आलपिन रखी और जो आधार रेखा है उसके सहारे आपको एलिडेड को रखना है और यहाँ से आपको स्टेशन ए है उसको देखना है। किसको देखना चाहती हूँ? स्टेशन ए को। अब देखिए ये टेबल आपकी केंद्रीकरण भी हो गया और <clears throat> इसको घुमा के हम बीच वो आधार रेखा पहले से हमने खींची, उसके सहारे ही आलपिन के सटाकर आपको एलिडेड को रखना है, उसके अलावा कहीं नहीं रखना है। और वो बीच ए स्टेशन पर बालिका खड़ी है, सर्वेक्षण दंड लेकर उसको ऑब्जेक्टिव when में अपने को देखना है। ये अगर सही हो गया इसका मतलब आपका काम पूरा सही हो गया और इसके बाद आप बंधन पेच है उसको टाइट कर देते हैं। ये टेबल आपकी बी स्टेशन पर पूर्ण रूप से कंप्लीट हो गई है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, स्टेशन ए से हमने जो ऑब्जेक्ट देखे थे, पहला ऑब्जेक्ट देखा था, उसको हम वापस स्टेशन बी से देखकर एक किरण खींचेंगे। ये पहले से देखी हुई है, बाद में देखी हुई किरणें दोनों कहीं ना कहीं प्रतिच्छेद करती है, इसी कारण इसको प्रतिच्छेदन विधि के नाम से भी जानते हैं। इसलिए इसके हर एक बिंदु को हमने जहाँ ए स्टेशन से देखा है उसको हम बी स्टेशन से देखेंगे, बारी बारी से देखेंगे। ये लगातार बच बालक और बालिकाएं इस सर्वेक्षण स्टेशन बी स्टेशन से हर एक पॉइंट को देख रहे हैं ताकि हाँ रेखाएं आपस में प्रतिच्छेद हो जाए।
इस प्रकार हमने पहले नौ बिंदु लिए थे और नौ के नौ ही बिंदु हमने वापस इस बी स्टेशन से देखे हैं, देखे हैं और देखने के बाद ये स्टेशन कहीं न कहीं पर प्रतिच्छेद जरूर कर सकते हैं। हो सकता है एक दो स्टेशन आपका प्रतिच्छेद नहीं करे, उसे आप घबराए नहीं। और पहली ए और बी स्टेशन से जहाँ रेखाएं प्रतिच्छेद हो रही है वहाँ तक रखें, बाकी को आप मिटा दें। और जहाँ प्रतिच्छेद होते हैं वहाँ आपका जो भी पेड़ है, खंभा है, उसका प्रतिबिंब बना दे। ये देखिए मैंने आपको जहाँ प्रतिच्छेद कर रखी है रेखाएं वहाँ तक हमने रखा है, बाकी रेखाओं को हमने मिटा दिया है। ठीक है दोस्तों, बाकी सारी की सारी रेखाएं हैं बाहर की तरफ जो है उनको आप रबड़ की सहायता से मिटा देते हैं। इसके बाद आपको आपको स्केल की सहायता से जहाँ जहाँ बिंदु रेखाएं प्रतिच्छेद है उनके अंतिम बिंदु को इस प्रकार से मिला देना है। मिलाने पर आपके पास इस प्रकार से एक चार्ट या चित्र बन जाएगा। इन रेखाओं को मिलाने के बाद ये देखिए अंतिम रेखा मिला रहे हैं। उसके बाद आपको करना क्या, इसके बीच में जो भी रेखाएं हैं आधार रेखा को छोड़कर आप सभी रेखाओं को मिटा देंगे। इसके बाद आपको देखिए आपके पास जो हम बनाते हैं मापनी, वो लिखा जैसे कि एक सेंटीमीटर कागज़ पर है तब धरातल पर सौ सेंटीमीटर और दस सेमी आपकी आर एफ इसमें दे की एक अनुपात सौ है, तब दस सेमी कागज़ पर है तब धरातल पर है सौ इंटू दस बराबर एक हज़ार, और इसको मीटर में बदलते हैं सौ से भाग देते हैं तो अपने पास दस आ गया। इस प्रकार से दोस्तों हमें दस सेंटीमीटर की रेखा खींचनी है मापने के लिए और उसके दस के दस के टुकड़े करने हैं। जो मैं यहाँ पर दस सेंटीमीटर की रेखा खींच देता हूँ और ये मापनी इस प्रकार से बना के उसके दस सेंटीमीटर रेखा खींचने के बाद इसके दस के बराबर बराबर मैं पांच टुकड़े करता हूँ दो दो सेंटीमीटर के, और इस प्रकार दो दो सेंटीमीटर के मैंने ऊपर निशान लगा दिए। और इसके बाद अब बीच में लाइनें खींच देनी इस प्रकार से, एक खाना छोड़ते हुए जीरो दो चार छः आठ। ठीक है दोस्तों, ये मीटर में लिखना है आपको और ऊपर आर एफ लिखना है। और इस तरफ आपके दो मीटर का है खाना, इसलिए इसके दो टुकड़े कर देते हैं और एक पे सौ सेमी लिखते हैं और दूसरे के ऊपर दो सौ सेंटीमीटर लिख देते हैं। ये कोई सा भी सर्वेक्षण करें आप, चाहे माँ प्रतिच्छेदन करें चाहे विकिरण करें, आपका मापनी बहुत ही मुख्य महत्वपूर्ण है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, अल्टरनेट खानों में आप क्या करेंगे, इस प्रकार के चिन्ह लगा देंगे, काले काले कर देंगे ताकि देखने में ये अच्छी लगे। और इस प्रकार से बीच वाली लाइनों को मिटा देंगे तो आपका इस प्रकार से एक सर्वेक्षण स्थल बन जाएगा और इसके बीच में केवल आधार रेखा हो जाएगी जिसमें स्मॉल ए स्मॉल बी दर्शित करेगा। और ऊपर की तरफ आपको सर्वेक्षण का नाम समपटल सर्वेक्षण और विधि का नाम प्रतिच्छेदन विधि और स्थान का नाम बगीचा और संकेत और आपका रोल नंबर और विद्यार्थियों के नाम इसमें लिखने हैं। ठीक है ना दोस्तों। और इस प्रकार इधर उत्तर दिशा है, उत्तर पे भी आपको एग्जाम के अंदर कुछ डिजाइन बनाकर दे देनी है ताकि एग्जामिनर प्रभावित होए, आपको अच्छे से नंबर मिलते रहे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।